क्या नाम है आपका मैरा नाम अलियकबर काहां से आप महाराष स्हांगी से आप ये वगदा हो आपने इस से टेलीकोम क्यों की जर्ञें कि सर वब बाट बना रहे ते हूं आप लेकिन सर जो बहुत सारी दिक्क्त आ रहे ती कि आईसी लेवल को काम नहीं कर पा रहे थे यह कहां से नहीं आ रहा हैं इसकी कुछ नॉलिज नहीं था लेकिन जब एसे टेलि कॉम की बारे में सोना वैसे तो हम ने एसे टेलिकॉम जोइन करने से पहले बहुत सार इंस्टुटेटर मैंने फोन किया था अच्छा और उनसे पाचित की लेकिन वहां से सही से जवाब नहीं मिला हम क्योंकि मैंने बहुत सार उनको पूचा तो डाइगराम के बारे पूचा और ट्रेसिंग के बारे मुचा वह बाता भी नहीं सके वह पहले करते हैं एक साल पहले दो साल पहले तो क्या लेवल होता है अच्छा यह सात में हैं हैं ऐन क्या बूलना चाहेंगे आपके आँ से को क्या और नया बच्चा और और आगे परिए कि चलिब आँगो यह और आखरी पूछना चाहता हूं उन बच्चों के लिए बताओ जो जल्द वाजी में सीखना चाहते हैं दस दिन में पर्सा जा सकता है क्या आपको आठ गंटे से आठ गंटा पढ़ाया आठ से आठ बारा गंटे उसकी कोई लिमिट नहीं है ना हम पढ़ सकते हैं ना हमाल दमाग ले सकता है उसके बाद भी ठूर्वाउट एक दिन भी मिस नहीं नहीं है उसके बाद भी आप देखिए कि बहुत से कॉंटेने ऐसा जो नहीं हुए और आमने कितना लेदेली की कोशिस किये हैं सब्सक्राइब के साथ में मिल्कुल रोज कर रहा था लेकिन कंपोनेंट की नॉलेज और आईसी की नॉलेज कुछ भी नहीं थी आप बसाइसी काम किये जा रहा था था अब जो सोच के आया था वो सर सब कुछ मिला या पर हां सर मिला तो है लेकिन प्रैक्टिस जरूरी है बिल्कुल आप मुझे बताओ कि कौन जी त तरीक है 24 दो दिन हटा दो तो यहां पर आप मान लो पूरा महिना बर हो तो तबी भी ऐसा लगा कि याँ समय बरबात हो रहा है या कुछ भी बता-रे रहे समझ में नहीं है तो बिल्कुल भी बरबात नहीं है तो आपको क्या फील हुआ कि अपना टाइम वेस्ट हो रहा है यहां पर फ्रेसर और जो आप जैसे लोग है जैसे आप बुले न आपको बहुत और रेडी काम था अलग बहुत आप काम करके आए थे तो आपको क्या फील हुआ कि फ्रेसर और आप मेरे को लगा कि मैं भी फ्रेसर हुगी है आने के बादे बिल्कुल कि हम लोग को लगता है क आप जो डीप लेवल का नॉलेज होता है वो अलगी लेवल पर है यह चीज़ पंदा दिन में नामुम्किन है सच बता हूँ क्योंकि आपके वहाँ से बहुत से स्टुटेंट है जो जल्ली सीख कर जल्ली पैसा कामाना चाहते हैं अब जो बीप लेवल का नॉलेज लेना चाहते हैं वह इसे टिलिकोम जोइन करें यह दिल से बूलने हो किया आगे किसी को रिकमेंट करोगे की नहीं करोगे ज़रूर करोंगे सर्ट इटीकेट हैं चुब जाहां यहां पर दिखाए कि लास यहां पर यहां पर आज हम इंवी चेंज आपको बात कर रहें यह उसके अलावा भी अप्रोग कर सकते की नहीं कर सकते हैं तो आपको देखकर ही मैं आ पर दिमाग में डाल देता हूं इन स्टूरेंट को अपना पर्सनल गिफ देना है मेरे बाई अलग से गिफ तमें अलग दूँगा और वो कसम से अल्टिमेट होगा तो अभी दिमाग में रख लो अभी भी टाइम है बसी के लिए टाइमिंग बता हूं आपर कितने बचे कितने बचे हैं इंडिया का नमावारी किए को मैं है तो चुट झालोग करते हैं एंटाय।